हेलो नमस्कार फ्रेंट्स मानुज रोहित सिंग यू आर वोचिंग माउफिशल यूट्यूब चैनल बिटल फॉर एससी फॉर बिटल पेशन्स इसे वीडियो में बात करेंगे यूपी ट्रिबल से समंदित कुछ न्यूस के बारे में जो की आज के न्यूस पेपर के अर्टि तो उसके बारे में बात करेंगे और कुछ अफवाएं भी आपको दूर करेंगे जो इसमें सोचल मीडिया पर चल रहा है तो 22 माई का यह सभी जानकारी देंगे और उसमें भी प्रमुख एक है कि तीजटी पीजटी भरते समंदित जानकारी है तो वह वाले स्टोडिन भी इस वीडियो को देखें उनके लिए यूसफुल होगा और उससे पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल अभी तक पहनी बार आ रहे है तो चैनल को सब्सक्राइब के लिए बहुत सारे लेटेस्ट न्यूज और प्रमुख न्यूज सबसे पहले आपका यूपी पीस में बैठते हैं और एक विवाद और है स्केलिंग का स्केलिंग का विवाद समाप्त करने के लिए छात्रों लोक्षवा आयोग के अध्यक्षी की थी मांग तो उनसे यह मांग किया गया था अच्छा यह एक अफवाद यह है कि इस बार का जो 2021 का है उसमें कुछ ऐसा अगर हटता है तो यह नेक्स्ट यहर के एक्जाम में ही कुछ हो पाएगा तो अभी कि विद्यारती यूपी पीसे की प्रपेशन उतने ही अच्छे से करते हैं जिससे पहले कर रहे हैं उन पे इस न्यूज का कोई भी प्रभाव नहीं पढ़ना चाहिए ठीक है तो यह एक म न्यूज था तो अभी देखते हैं इस पर क्या अपडेट आता है आगे तो उसके बारे में बहुत करेंगे और इन सब के न्यूज को अगरा विस्तार से पढ़ना चाहते हैं तो टेलग्राम का लिंक है वहां पर जोईन कीचे वहां से मैं आपको दे दूँगा आप डाउन अब तक पूरी नहीं करा सका है यूपी पी एस ती नोट करना तो यह एक धाई सो पडों का अभियाचन मिलने के बावजूद उत्तर प्रदेश लोक्षेवा आयोग भरती का विग्यापन जारी नहीं कर सका कर रहा है शुक्रवार को तमाम अभ्यारती आयोग पहुँचे अब विग्ग्यापन जारी करने की मांकी विच्षी कँ लें कि आयोग वसदो जा हला कि aps भरती अब तक पूरी नहीं करा शका है इस भरती की लन्य पर देश्य नहीं किराई है इस भरती में सामेल है अभ्यारती अब ओडियर्टिन स कोना है यहां एक मुद्दा जो हाली में मुद्दा गर्माया हुआ हुआ है यूपी एसाई की अगर आप वेकंसी देखें यूपी एसाई में भी यूपा था 2016 में वेकंसी आई उसके बाद सरकार ने कहा कि हर एक शाल हम वेकंसी लाएंगे लेकिन अब ही 2021 में वेकंसी आ रहा है तो बच्चे ओवरेज हो गए तो इसके भी कोट केस लड़ा जा रहा है दिखते हैं क्या डिसीजन आता है यूपी एसाई के इस रिलेटेड और ये कुछ निव्ज निकलाता मतलब 18 दिसंबर को एनाउंस है आरो एरो को 18 दिसंबर को इसका मेंस होगा तो यह बहुत सारी वेकंसी हैं लगभग 13 वेकंसी हैं और इसको कराने की मांग उठ रही है और कोरोना की वज़े से उत्तर पर जिस लोक्षवायोग ने अप्रेर से जून जून तक तो सारी अस्त दिसंबर की बीच में 13 परेक्षाइं कराकर अविलंबन उसका रिजल्ट जाने करने की चुनूती है मैं क्यों क्यों कि जनवरी में आपका अचार सहिता लगेगा क्योंकि मार्च में एलेक्शन हो यूपिक है जुलाइस लेके आपका दिसंबर तक पेपर कराएंगे 13 पेप होके रहेगा ठीक है तो यह एक न्यूज है उसके बाद एक प्रवक्ता भरती के लिए 14 लाख आवेदन पढ़ाएं और अगर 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 देखें कि पदों की शंख्या कितने हैं तो 15,198 वेकेंसी हैं और उसके लिए 14 लाख आवेदन पढ़ें तो मतलब कंपटिशन टफ है तो आपनी प्रिपेशन भी करते रहिए ठीक है सहायक प्राप्त माधिमिक विद्यालियों के लिए बोर्ड ने 15 मार्च को सुरू की प्रक्रिया है तो 15 मार्च से क्या हुआ था फॉर्म अडलने शुरू हो गए थे लेकिन डेट को एक्टेंड कर रहे थे विकाउज ऑफ कोविड के वज़े से तो अब 15 मार्च को भरती के आवेदन मांगे गए थे चैन बोर्ड की कोरोना शंक्रमा के वज़ा से टीजिटी प्रवक्ता के आवेदन के लिए चार बार आवेदन की तिती बढ़ाया जाने के बाद 14 लाग आवेदन आये हैं ऑनलाइन अवेदन सम्मिट करने की तिती 20 माई के बाद 14 लाग से अधिक प्रवक्ता के लिए 2595 के लिए आवेदन मांगे गए थे तो यह एक अच्छा नियूज है अगर आप कर रहे तो अच्छे से सतर्क हो जाई है 14 लाख विकेंसी 14 लाख फॉर्म डले हैं विध्यारती हैं उसमें आपको 15198 में से आपको एक शीट निकालना है तो काफी मसगत करना पड़ेगा आपको तो आए इसको पढ़ सकते हैं पूरा डेटेर में आप पढ़ सकते हैं ठीक है पोज़ करके वीडियो पढ़ सकते हैं अब बात करेंगे हम बात करेंगे वीडियो के एक्जामेंस के बारे में आपको बता है कल सुनवाई हुई थी कोड केस हुआ था उसके लिए सुनवाई कर था फर्स्ट एरिंग किया गया था डेट 21 माई को और नेक्स्ट जो अब हीरिंग आपको मिला है वह है बाई अब यह समझे में था कि वीडियो का री एक्जाम तो डेफिनेटली होने वाला है यह एक शवाल उठता है तो यह हो सकता है आपका अगस्त या अब इस ताम पर कोड रिचिंटन करते हैं वीडियो री एक्जाम की प्रिशिन किज्ट अगस्त और सितंबर में डेफिनेटली आपको करा दिये गाएगा जैसी सुषनय मिल रहा है जैसा आयोगी सुषब काम कर रहा है तीजी दिखा रहा है है अब बात कर लेते हैं एक यह अगर के बच्चों को अगर अपना रिजल्ट चाहिए और बाकी जितने भी एक्जाम्स फसे हुए हैं अगर आयोक से कुछ रिस्पॉंस चाहिए आप लोगों को तो आप लोगों को जो ट्वीटर अभियान चलाया रहा है युवा मंच के दौरा या फिर अलग अलग जो चैन स्केल पर यह होगा तो उसका रिजल्ट उसका एक पॉजिटिव आउटपुट मिलेगा और आप लोगों को कुछ हो पाएगा अगर आप ट्वीटर अभियान करते हैं फोकस जाएगा प्रेसर बनेगा तो हो सकता है कि जल्दी आपको मिल जाए समझें तो यह हो सकता है तो आप' उटकर के लिए आप केंपेसर करें सभी लोग करें और मेरे साथ जूढ़ना है तो ट्विटर लिंक है वह भी मैं शेयर करदूंगा और मेंसाद बिचूड सकते हैं मैं भी आप लोग को शपोर्ट पुरा करना हुजटना हो सकता है जितना समय मिलता है आप लोग के लिए मैं वीडियो और आप लोग के शपोर्ड की पूरा शपोर्ड करता हूँ तो ये वीडियो आपको कैसा लगा और चैनल पर पहली बार आते चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं थैंक्यू